साथियों नमस्कार, मैं Yagyavrat Sharma future pro YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूँ। सर्वप्रथम आपसे आग्रह कि आप future Pro YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी सूचना आपको तुरंत मिल जाए। साथ ही अपने फीडबैक देना भी ना भूलें ताकि हम अपने आपके अनुसार उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकें। यह कैरियर के विषय में या कैरियर की कड़ी में दूसरी वीडियो हम डाल रहे हैं जो कि पेरेंट्स के लिए ज़्यादा है, बच्चों के लिए भी कम है। तो आप वास्तव में चाहते हैं कि आपका बच्चे का कैरियर बहुत अच्छा हो, आपका बच्चा का जीवन सुखी और समृद्ध रहे, तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना अति आवश्यक है। जैसे कि मैंने पहली वीडियो में कहा था कि बच्चों को छोटी क्लासेस में मार्क्स के लिए दबाव ना बनाएं, ये बड़ी घातक स्थिति होती है, बच्चा पढ़ाई से भागने लगता है। दूसरा, बच्चों को अपनी इच्छा पूर्ति का साधन ना बनाएं कि मैं ये नहीं कर पाया, मैं अपने बच्चे से ये काम करवाऊंगा। हाँ, अगर कर सकते हैं और करना चाहते हैं तो आप अपने बच्चे के मन में पढ़ाई के प्रति इंटरेस्ट क्रिएट करें ताकि बच्चा जो है अपने लक्ष्य, निर्धारित लक्ष्य को पाने में सक्षम हो। ये तभी संभव है जब बच्चे का पढ़ाई में इंटरेस्ट होगा। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात कैरियर के विषय में आती है कि आप अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा को बच्चे के कैरियर के साथ बिल्कुल ना जोड़ें। आप इंजीनियर हैं तो आपका बच्चा भी इंजीनियर हो, आप डॉक्टर हैं आपका बच्चा भी डॉक्टर हो, ये हर बार में संभव नहीं है, क्योंकि आपके बच्चे की काबिलियत क्या कहती है, क्योंकि कैरियर उसका है और उसकी काबिलियत है जिसके में उसने अपने को आगे बढ़ाना है। अत्यंत महत्वपूर्ण बात कि अपने बच्चे के कैरियर के विषय में मित्रों से, रिश्तेदारों, पड़ोसियों से बात करने से बचें। वो कैरियर बच्चे का है और उसकी क्षमताएं उसको अपना लक्ष्य, अब जीवन यापन की पद्धति अपनाने के लिए वो सक्षम है। और आप भी अपने बच्चे की काबिलियत से, क्षमताओं से पूर्णतया से वाकिफ हैं। एक बात याद रखिए, भीड़ उस रास्ते पे चलती है जो रास्ता आसान लगता है। इसका मतलब यह नहीं कि भीड़ हमेशा सही रास्ते पे चल रही है। अपने रास्ते स्वयं चुनिए, क्योंकि आपको आपसे बेहतर और कोई नहीं जानता है। कैरियर काउंसलिंग, जैसा हमने पहले कहा कि किस क्लास से शुरू होनी चाहिए, नाइन्थ क्लास से शुरू हो जानी चाहिए। नाइन्थ क्लास का बच्चा इतना समझने लगता है कि उसे क्या करना है।
नवी क्लास में जब बच्चा आता है, ये जो दो साल होते हैं, ये एक एडोलेसेंस एज भी होती है। बच्चे का मन बहुत भटकता है। मन भटकने के पीछे अगर कैरियर की बात करें तो एक कारण ये भी आ जाता है कि माता पिता रिश्तेदार, पड़ोसी सब उसे कैरियर के बारे में ज्ञान बांटने लगते हैं। बच्चा तो कुछ भी समझदार है, वो भी देखता है कि वो अंकल डॉक्टर हैं, वो अंकल इंजीनियर हैं, वो अंकल बैंक में हैं, वो अंकल मैनेजर हैं। तो बच्चे का ध्यान किसी एक विषय पे स्थिर नहीं होता, वो उनमें रहता है। डॉक्टर साहब के पास ज़्यादा पैसा है, उसके पास कम है, वो जी तो वो हर तरीके से एनालाइज वो भी करता है, उसे बेवकूफ़ मत समझे। तो उस जो डामाडोल स्थिति है, जो डायलेमा है, उसको समाप्त करने के लिए ये कैरियर काउंसलिंग अति आवश्यक है। और बच्चा ऐसी स्थिति में ना पहुँच जाए किसी भी तरीके के दबाव में कि वो जो है सब कुछ छोड़ दे कि मुझे कुछ करना ही नहीं। तो उस घातक स्थिति से बचाना भी पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है। अब सेशंस काउंसलिंग के कितने? नवीं दसवीं के जो दो साल होते हैं, इस दो साल में लगभग तीन से लेकर के पाँच काउंसलिंग सेशंस की बच्चे को आवश्यकता पड़ती है। वो यूँ कि घर परिवार समाज खुद अपनी जानकारी में उसे बहुत सारे विरोधाभास भी नज़र आते हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन्स होते हैं कि क्या चूज़ करूँ। तो इसीलिए तीन से पाँच सेशन की आवश्यकता पड़ती है ताकि Counselor उसके दिमाग में बैठे सारे विरोधाभासों को और सारे कन्फ्यूजन्स को दूर कर दे और वो उसे एक बिल्कुल क्लियर पिक्चर दे दे कि भाई बेटा तुम्हारा कैरियर जो है इस डायरेक्शन में उचित रहेगा। तो हमारा टारगेट फिक्स हो जाता है। अब हम ग्यारहवीं बारहवीं की बात करें तो ग्यारहवीं बारहवीं के जो दो वर्ष होते हैं, इसमें बच्चा बिल्कुल फिक्स है, सामान्य पढ़ाई के साथ साथ उसका एक टारगेट फिक्स है, उसकी दिशा में वो जतन करता ना, करता रहता है। ग्यारहवीं बारहवीं में भी दो सेशंस की ज़रूरत पड़ती है, अधिक की भी ज़रूरत पड़ सकती है। पहला सेशन कि जो हमने नाइन्थ में उसका टारगेट सेट किया था, उस टारगेट को अब गोल सेटिंग करानी है, टाइम बाउंड उसको करना है और बाकी की जो फॉलोअप मीटिंग्स हैं या फॉलोअप सेशंस हैं उसमें देखना है कि बच्चे की प्रोग्रेस उस गोल सेटिंग के हिसाब से चल रही है या नहीं चल रही है। साथियों, दुनिया का हर शौक पाला नहीं जाता, कांच के खिलौनों को उछाला नहीं जाता, मेहनत करने से हो जाती हैं मुश्किलें आसान, हर काम को तकदीर पे टाला नहीं जाता। तो ये बच्चे जो कांच के खिलौने हैं, इनको तकदीर पे नहीं टालना है, ना इन्हें उछालना है, ध्यान रखिए। और अंत में आपके भीतर स्थित परमात्मा को नमन करता हूँ। धन्यवाद।